ठीक है। मार्केट कितना ईजी है ना, अभी चौबीस पच्चीस का प्रॉफिट चल रहा है। मार्केट खुलने से पहले ही मैंने आप लोगों को बता दिया टेलीग्राम चैनल पर, जिन लोगों ने ज्वाइन नहीं कर रखा हुआ है वो ज्वाइन कर लो यार, फ्री में है, ज्वाइन करने कोई पैसा नहीं लगता है। आज मैं कॉल सेल करने की अपॉर्चुनिटी कैच करूँगा। नौ बजकर के आठ मिनट, मार्केट ओपन नहीं हुआ था उसी समय, और साफ साफ बता दिया बैंक निफ्टी बयालीस दो सौ चालीस के ऊपर रजिस्टेंस, ठीक है। और हमने बैंक निफ्टी का ट्रेड भी ले रखा है और अभी तो प्रॉफिट ही चल रहा है। और देखोगे अगर आप तो मार्केट कहाँ से गिरा है देख सकते हो, बयालीस हज़ार दो सौ अस्सी का हाई लगाकर मार्केट कहीं ना कहीं डाउन का मूवमेंट दे चुका है, ठीक है। तो अभी तो आप देख सकते हो अभी तो मार्केट ओपन हुआ नहीं है, ठीक है, और हमने कोई पोजीशन ली नहीं है क्योंकि जब मार्केट ऊपर नहीं रहेगा तो पोजीशन कहाँ से रहेगी। तो कहीं ना कहीं मैं आज कॉल को सेल कर सकता हूँ, अगर मुझे कोई कॉल सेल करने की अपॉर्चुनिटी मिलती है ना, देन मैं डेफिनेटली कॉल को सेल करूँगा, ठीक है, निफ्टी हो या बैंक निफ्टी दोनों में हो। तो अभी वेट करते हैं, अभी मार्केट ओपन होने देते हैं। एंड ऑलरेडी हमने आपको लेवल्स वगैरह सब टेलीग्राम पर बता रखे हैं। अगर निफ्टी की बात करोगे तो 18,400 के ऊपर का जो एरिया रहेगा वो मेरे लिए कहीं ना कहीं आज रजिस्टेंस का एरिया रहेगा। और वहीं अगर आप बैंक निफ्टी की बात करोगे तो बयालीस हज़ार दो सौ चालीस पचास के आसपास मैं सेल कर सकता हूँ। अगर मुझे कोई एंट्री मिलेगी तब, ऐसा नहीं कि मेरे लेवल्स पर मार्केट आया मैंने तुरंत ही आँख बंद करके सेल का बटन दबा दिया, ऐसा नहीं करते हैं, वेट करते हैं परफेक्ट सेटअप बनने का, काफ़ी छोटे लॉस में एंट्री करने का, ठीक है। तो जैसा भी होगा मैं आपके साथ इन्फॉर्म कर दूंगा। तो देखो मार्केट ओपन हो चुका है हमारे कहीं ना कहीं रजिस्टेंस एरिया के आसपास। और बैंक निफ्टी की तो बात करें, साथ ही साथ अगर मैं निफ्टी की बात करूं तो यहाँ से मैं एक बार रिफ्रेश कर दूं ताकि आपको इजीली समझ में आ जाए। तो निफ्टी भी कहीं ना कहीं अपने रजिस्टेंस एरिया के थोड़ा सा नीचे ओपन हुआ है। अगर निफ्टी ओपन होने के बाद ऊपर की तरफ का मूवमेंट देने के बाद मुझे कोई सेलिंग का मूवमेंट देना तो अच्छा रहेगा, अदरवाइज हम अपॉर्चुनिटी देखते हैं बैंक निफ्टी में मिल जाए तो बेटर है। अभी तक कोई पोजीशन में ली नहीं रखी है, तो थोड़ी देर में जैसा होगा मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। तो फाइनली बी यू के अकॉर्डिंग हमने ट्रेड ले रखा है। अभी दो हज़ार कॉस्ट टू कॉस्ट का चला, अभी मैंने तुरंत पोजीशन बनाई हुई है, इसमें कॉल सेल करके रखा हुआ है, ठीक है। थर्टी सिक्स लॉस में से आप देख सकते हो। और ये एंजल का नया टर्मिनल है तो इसको आप समझ लेना। यहाँ पर देख सकते हो माइनस थर्टी सिक्स लॉस और फोर्टी टू थाउजेंड का कॉल सेल करके रखा हुआ है और एक दूर का हेज करके रखा है ताकि हमारा मार्जिन जो है वो कम से कम लगे। और रही बात बैंक निफ्टी की, तो बैंक निफ्टी कहीं ना कहीं ईजिली आज का अपना गैप फिल कर सकता है, अगर नीचे की तरफ मार्केट मूवमेंट देता है तब की मैं बात कर रहा हूँ। और हमने काफ़ी छोटे लॉस के साथ एंट्री लिया हुआ है, तो अभी वेट करते हैं। और अगर आप बात करते हो मार्जिन की, तो देखो थर्टी सिक्स लॉट करने में मुझे सत्रह लाख इतना रुपये मार्जिन लगे हुए हैं और हमने काफ़ी ज़्यादा दूर हेज किया हुआ है।
नॉर्मली ब्रोकर तो आपको हेज करने ही नहीं देगा। हमने देख सकते बयालीस हज़ार का कॉल सेल करके रखा है और तिरालीस हज़ार छः सौ का कॉल बाई करके रखा है। अगर आप और भी पास हेज करोगे ना तो आपका मार्जिन और भी कम होगा, लगभग तीस हज़ार चालीस हज़ार में आपका एक लोट आराम से सेल हो जाएंगे अगर आप पास हेज करते हो तब की मैं बात करूँ तो। angel broking में आप कोई सा भी स्ट्राइक प्राइस कितना दूर क्यों ना हो आप उसे बाई कर सकते हैं, हेज कर सकते हैं, मार्जिन में अच्छा खासा दे देता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, आप वहाँ से डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। वहाँ से डीमैट अकाउंट अगर आप ओपन करेंगे तो आपका डीमैट अकाउंट भी फ्री में ओपन होगा। मेरा option selling, technical analysis, option का कोर्स भी फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किया जाएगा। साथ ही साथ वन मंथ तक के brokerage up to one thousand rupees आपके नहीं लगेंगे। तो अभी देख लो यही प्रॉफिट लॉस चल रहा है, कॉस्ट टू कॉस्ट के आसपास की मैं बात कर रहा हूँ, मार्केट जहाँ पर था वहीं पर है। अगर मार्केट इधर के आसपास अगर नीचे की तरफ मूवमेंट देगा ना तो आज का गैप भी आसानी से फिल कर सकता है, ठीक है, जैसा कि आपको मैंने ऑलरेडी बता रखा है। तो थोड़ा सा आज मैंने लाइट क्वान्टिटी में रखता, रखते हुए ट्रेड लिया हुआ है, क्योंकि देखो मैं एक Trader हूँ और Trader कभी भी रिस्क ज़्यादा नहीं लेकर काम करते हैं, ठीक है। और जब तक आपका रिस्क आपके कंट्रोल में तब तक सब कुछ आपके हिसाब से चलेगा। जिस दिन आपका रिस्क आपके कंट्रोल से बाहर चला गया उस दिन आप सही होते हुए भी प्रॉफिट मार्केट से नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो मार्केट कहीं ना कहीं मेरे टारगेट के आसपास ही चल रहा है, ठीक है। मार्केट कितना ईजी है ना, अभी चौबीस पच्चीस का प्रॉफिट चल रहा है। मार्केट खुलने से पहले ही मैंने आप लोगों को बता दिया टेलीग्राम चैनल पर, जिन लोगों ने ज्वाइन नहीं कर रखा हुआ है वो ज्वाइन कर लो यार, फ्री में है, ज्वाइन करने का कोई पैसा नहीं लगता है। आज मैं कॉल सेल करने की अपॉर्चुनिटी कैच करूँगा। नौ बजकर के आठ मिनट, मार्केट ओपन नहीं हुआ था उसी समय, और साफ साफ बता दिया बैंक निफ्टी बयालीस दो सौ चालीस के ऊपर रजिस्टेंस, ठीक है। और हमने बैंक निफ्टी का ट्रेड भी ले रखा है और अभी तो प्रॉफिट ही चल रहा है। और देखोगे अगर आप तो मार्केट कहाँ से गिरा है देख सकते हो, बयालीस हज़ार दो सौ अस्सी का हाई लगाकर मार्केट कहीं ना कहीं डाउन का मूवमेंट दे चुका है, ठीक है। तो अभी तो हम वेट कर रहे हैं कि एटलीस्ट मार्केट थोड़ा सा और नीचे एटलीस्ट एक गैप एरिया को फिल कर दे, देन मैं अपनी पोजीशन को स्क्वायर ऑफ करूँ। तो देखते हैं क्या होता है। तो फाइनली आप देख सकते हो कि मार्केट कहीं ना कहीं आज का गैप को फिल कर दिया है और जो मेरा प्रॉफिट चल रहा है ना वो अगर आप देखोगे तो वो कहीं ना कहीं चौवन पचपन हज़ार का चल रहा है, ठीक है। तो मैं अभी जा रहा हूँ पोजीशन को स्क्वायर अप करने, मैं फ़ोन से स्क्वायर अप करूँगा, दोनों ऑर्डर मेरे साथ में एग्जिट हो जाएंगे। तो फाइनली आज हम लोगों ने फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट बुक किया हुआ, ठीक है। मोबाइल से एग्जिट करेंगे आप तो दोनों ऑर्डर को साथ में एग्जिट कर सकते हैं। और अभी इनका नया वर्जन आया हुआ है तो शायद इसमें से आप दोनों एक साथ में ऑर्डर एग्जिट नहीं कर सकते, तो मैंने मोबाइल से ऑर्डर एग्जिट किया। तो एक बार मैं आपके साथ रिफ्रेश करके भी दिखाऊंगा ताकि आप लोग को ईजी रहे। तो फाइनली आप देख सकते हो कि आज हम लोगों ने फिफ्टी फाइव थाउजेंड का प्रॉफिट बुक किया। आज हमने ओनली ओनली थर्टी सिक्स लॉट में काम किया था। तो अब तो मार्केट भी क्लोज हो गया, मार्केट बंद हो चुका है। तो अब मैं आपको पूरा प्रैक्टिकली डिटेल में बताता हूँ इसके पीछे का लॉजिक क्या था। देखो सबसे पहले तो आज हमने मार्केट ओपन होने से पहले मैंने बता रखा है आज मैं कॉल सेल करूंगा। कल भी बताया था, कल भी कॉल ही सेल किया था, अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ।
आज बताया नौ बजे के आठ मिनट पर कॉल सेल करूंगा। दूसरा विथ स्मॉल एस एल, ध्यान रखना, एंड लाइट क्वांटिटी। मैंने बोला कि आज मैं थोड़ी सी लाइट क्वांटिटी के साथ काम करूंगा, परफेक्ट सेटअप मिलेगा तो ही भी मैं कोई ट्रेड लूंगा। नौ बजे के आठ मिनट या मार्केट खुलने से पहले हमारा व्यू रेडी है। और यहाँ पर आप लोगों को लेवल्स भी दे रखे थे। बैंक निफ्टी बयालीस दो सौ चालीस के ऊपर रेजिस्टेंस, निफ्टी अट्ठारह चार सौ के ऊपर रेजिस्टेंस, ठीक है। सब कुछ मार्केट खुलने के पहले। अगर आप लोग टेलीग्राम पर ज्वाइन नहीं हो तो अपना इकलौता यही चैनल है जिसमें सात हज़ार नौ सौ सब्सक्राइबर है, इसको ज्वाइन कर लो। डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका लिंक दे रखा हुआ है। इसके अलावा कोई भी चैनल मिल रहा है आप उसे रिपोर्ट करिए, वो मेरा चैनल नहीं है, फेक है, फर्जी है। कोई भी पेमेंट मांग रहा है इसके अलावा आपसे किसी भी तरीके से, तो आप उसको रिपोर्ट करिए। तो अब देखिए बैंक निफ्टी गिरा कहाँ से, एग्जैक्ट गिरा है। बैंक निफ्टी अगर ओपन होने की बात करेंगे आप तो ओपन होते ही मार्केट कहीं ना कहीं गिरना स्टार्ट कर दिया है। और अगर आप देखोगे तो बैंक निफ्टी ने आज हाई लगाया है बयालीस हज़ार दो सौ अस्सी के आसपास आसपास का, और उसके बाद मार्केट ने कहीं ना कहीं कंटिन्यू डाउन साइड का मूवमेंट दिया हुआ है, ठीक है। फिर हमने आपको बताया था क्योंकि टारगेट हमारा ये एरिया था कल का गैप। रीजन इसके पीछे का ये भी है गाइस कि ये अगर आप देखोगे तो ये इसके नीचे फोर्टी टू थाउजेंड का राउंड फिगर नंबर भी है और यहाँ पर कहीं ना कहीं गैप भी है, तो कहीं ना कहीं मार्केट यहाँ पर सपोर्ट ले सकता था। और मार्केट ने कहीं ना कहीं ऐसा एग्जैक्ट किया भी, मार्केट नीचे आया, फिर पुल बैक लिया, फिर नीचे आया, फिर पुल बैक लिया, कहीं ना कहीं इस लेवल को सर्विस करके रखा हुआ था। जैसे इस लेवल को ब्रेक किया उसके बाद मार्केट ने अपने टारगेट को दिया, उसके बाद मार्केट में बाउंस बैक करना स्टार्ट कर दिया। एक इंटरेस्टिंग चीज़ मैं बताऊँ आपको, निफ्टी में, निफ्टी में भी देखोगे आज तो निफ्टी में भी कहीं ना कहीं मार्केट ओपन होने के बाद डाउन साइड का पहले मूवमेंट दिया है। और जो निफ्टी का मूवमेंट आया हुआ है ना, बैंक निफ्टी के में तो कॉल कॉल का परफेक्ट सेटअप मिला था हम लोगों को, और निफ्टी में कहीं ना कहीं पुट सेलिंग का परफेक्ट सेटअप मिला। ये जो मूवमेंट आया ना वो पूरा का पूरा हमारे परफेक्ट सेटअप के अकॉर्डिंग है। जिन लोगों ने भी वेबिनार ज्वाइन किया था उनको ये बात अच्छे से पता है, ठीक है। बट मैं ज़्यादा ट्रेड करना पसंद नहीं करता हूँ, मैं डेली मोस्टली एक ही ट्रेड लेता हूँ, पहले ट्रेड में प्रॉफिट हो जाता है तो फिर मैं कोई दोबारा दूसरा ट्रेड लेना ट्राई नहीं करता हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं साइकोलॉजी और काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जो वेरी करती हैं। डिसिप्लिन में काम करना मेरा पहला नंबर पर मैं रखता हूँ। और आज तो ये सब काफ़ी इजी लग रहे हैं ना कि मार्केट खुलने से पहले व्यू बना ले रहा हूँ, बता दे रहा हूँ ये करूँगा वो करूँगा, वही करता हूँ, मार्केट भी उसी हिसाब से कहने के रिएक्ट करती है मोस्टली टाइम। बट आज से पाँच साल पहले गाइस ये ऐसा नहीं था, ये पाँच साल की मेहनत है, पाँच साल के बाद आज इतना ईजी लग रहा है मार्केट, नहीं तो पहले वही ब्रेकआउट सपोर्ट रेजिस्टेंस बन जाता था और वही सारे चक्करों में हमने भी फंसकर काफ़ी समय बर्बाद किया है। एक चीज़ समझ जाइए आप कि आपको सबसे पहले तो आपको सही तरीका पता करना है। सही तरीका पता करने का काफ़ी ईजी काम है। आपको कोई भी चीज़ कहीं से भी आप पढ़ रहे हो, कहीं से भी लर्न कर रहे हो, उसको मार्केट में देखो कि मार्केट में वो काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। मार्केट में अगर काम कर रहा है, देखो प्रत्यक्ष को प्रमाण की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
एक दो बार हर एक स्ट्रेटजी फेल होती है, हर एक स्ट्रेटजी हर जगह काम नहीं करती है। मोस्टली टाइम आपका वो सेटअप, आपका वो स्ट्रेटजी काम करना चाहिए। दस दस ट्रेड ले रहे हो तो उसमें से कम से कम सात बार प्रॉफिट हो, आठ बार आपके फेवर में जाए। अगर लॉस हो रहा है तो काफ़ी छोटा लॉस हो, प्रॉफिट हो रहा है तो काफ़ी बड़ा हो। अगर इस चीज़ को आपने अपने अंदर ला दिया तो फिर आपका पीएनएल ग्रीन होने से कोई रोक ही नहीं सकते, इस चीज़ आप समझ जाइए। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप लोगों में से बहुत सारे लोग हैं चैनल को वीडियो तो देखते हैं, अगर आप वीडियो को यहाँ तक देखते हुए आए हैं तो बिना सब्सक्राइब किए हुए मत जाना। और साथ ही साथ चैनल पर हमने कुछ प्लेलिस्ट को भी क्रिएट करके रखा हुआ है, जिसे आपको अपने अकॉर्डिंग देख लेना चाहिए। जैसे बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर ऑप्शन मुझे नहीं समझ में आता, Option trading क्या होती है, तो पूरा ऑप्शन सिंप्लीफाइड कोर्स है, फ्री में हमने लॉन्च करके रखा है। A to Z deep and detail में प्रैक्टिकली सबसे ईजी वे में आपको समझ में आएगा। बहुत लोग बोलते हैं कि ऑप्शन नहीं सीख नहीं समझ में आता है, ऑप्शन क्या होता है, तो आप ऑप्शन प्लेलिस्ट को फॉलो कर सकते हो। और भी कुछ प्ले प्लेलिस्ट है जिसे आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो। और अगर आप हमारे कोर्स को भी फ्री में ज्वाइन करना चाहते हो तो बस डीमैट अकाउंट ओपन कर लीजिए मेरे लिंक से, उसके आगे आपको कोर्स फ्री में मिल जाएगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।